हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं E C S T ten series की, जो अगला मुकाबला आज होने वाला है BAV versus TAR के बीच में। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। दोस्तों BAV के टीम ने जो अभी तक इस टूर्नामेंट के छह मैचेस खेल चुके हैं, जिसमें से चार मैचेस में विन कर गया है दोस्तों और दो मैच लॉस किया है। वहीं पर अगर बात किया जाए TAR के टीम के बारे में तो इन्होंने छह मैच में छह मैचेस में विन करा है दोस्तों, एक भी मैचेस लॉस नहीं हुआ है। मैं आपको बता दूं कि BAV के टीम से ज़्यादा मजबूत TAR की टीम है, लेकिन आप यहाँ पे दोस्तों BAV की टीम को भी यहाँ पे कमजोर समझने की भूल ना करें। बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर है दोस्तों, और इनको भी चाहे तो अपने टीम में मतलब इनके प्लेयर भी जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनके भी प्लेयर्स अपने टीम में आप चार से पांच रख सकते हो। मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, मैं आपको हेल्प करूंगा इस वीडियो में कि BAV के कौन से खिलाड़ी को रख सकते हैं, TAR के किसे आप ट्राई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना देरी करते हुए दोस्तों। लेकिन इस मैच का अगर फाइनल टीम चाहते हो तो एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना, जो इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स वाला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफी मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो प्लेयर्स है ना, मतलब यहाँ पे जो ग्राउंड रहने वाला है यूरोपा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मुकाबला होगा। और यहाँ का अगर पिच कंडीशन देखेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ का जो पिच रिपोर्ट रहने वाला है, देखो अभी तक जितने भी मैचेस हुए हैं उसके बेसिस पे अगर बात करेंगे तो फर्स्ट बैटिंग की टीम ने काफ़ी बढ़िया विनिंग करे हैं। और मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो खिलाड़ी है ना फर्स्ट बैटिंग या मतलब यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो यहाँ पे मैचेस हुए हैं फर्स्ट बैटिंग टीम ने विन करा है। और यहाँ पे टारगेट यही रहता है कि 125 से एवं लगभग यहाँ पे स्कोर किया जाए, क्योंकि जिन्होंने भी अभी तक 125 130 के आसपास स्कोर करा है उनके जीतने की चांसेस हाई रहता है। और यही लॉजिक है कि जो भी टीम अगर यहाँ पे टॉस जीतते हैं तो सबसे पहले बल्लेबाजी कर, करने का निर्णय लेता है। देखो BAV के जो प्लेयर्स है रॉबर्ट, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं, इनका मतलब इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी समद बोडा की बात करेंगे, फोर्थ नंबर पे खेलते हैं, पहले मैच में एक रन बना के दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर ग्यारह रन बनाए, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर एक विकेट, फिर तीन विकेट निकाले हैं। प्लेयर शानदार है दोस्तों, दो ओवर तक गेंदबाजी करते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। अब बैटिंग मतलब देखोगे थोड़ा लेट करेंगे, लेकिन आपको ना एज ए बॉलर इनको जरूर से जरूर पिक करना है। रिचर्ड को ड्रॉप करो, दो मैच खिलाए, दोनों मैच में फ्लॉप रहा है, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। एंड्रू क्रॉम की बात करेंगे दोस्तों, थर्ड डाउन पे खेले हैं, पहले मैच में एक रन, फिर एक रन, फिर तेईस रन, फिर बीस रन स्कोर करा है। टीम का थर्ड डाउन का बल्लेबाज है दोस्तों, एक अच्छा चॉइस रहेगा अगर आप चाहें तो इनके साथ जा सकते हैं, क्योंकि प्लेयर जो है ये शानदार प्लेयर है, कहीं ना कहीं ये एक एक अच्छे बल्लेबाजी कर सकते हैं इस मैच के अंदर। बाकी रियान ग्रीस का इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है। लैन लिटिन की बात करेंगे, टीम के कैप्टन है, टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच में 46 रन बना के एक विकेट, फिर छियालीस रन बना के एक विकेट, फिर दोस्तों इक्कीस रन बना के एक विकेट, फिर बाईस रन बना, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। लेकिन अच्छे प्लेयर ये कि दोस्तों बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी करते हैं, इनको अपने टीम में आप ट्राई कर सकते हैं, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट रहेगा। क्रिश्चियन की बात करें तो पहले मैच फ्लॉप, दूसरे मैच फ्लॉप रहा है, फिर दो दो विकेट निकाले लास्ट के दो मैच में, मतलब बॉलिंग देखोगे तो बहुत सुपर कर रहा है लास्ट के कुछ मैच में। कैनरी की बात करेंगे, टीम के सेकंड राउंड पे खेलते हैं, प्लस आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। पूरे सीरीज में एक सौ बारह रन बना के एक विकेट निकाला, ये भी बेस्ट चॉइस रहने वाला है।
एंडो रियार्स की बात करें दोस्तों, टीम के ओपन करते हैं, प्लस आपको देखोगे तो हम दो बार तक गेंदबाजी भी करेंगे, तो ये वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इनके साथ जाऊंगा। अभी तक पूरे टूर्नामेंट में देखोगे तो एक सौ तेईस रन बना के चार विकेट निकाला, ये भी आपके लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है। बाकी ओपन करते हुए इन्होंने 21 रन स्कोर कराया, तो कहीं ना कहीं ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हो दोस्तों। बाकी रॉबिन की बात करते हैं, देखो पहले अभी इनका ड्रॉप करो, इनके खेलने के कम चांस है, लेकिन रॉबिन की बात करेंगे तो पहले मैच में नौ, फिर फ्लॉप, फिर फ्लॉप, लगातार फ्लॉप रहे, आप देख सकते हैं, तो इनको अगर आप चाहें तो ड्रॉप कर सकते हैं। लैन फेरल की बात करेंगे, दो तीन मैच खेला है, सारे मैच में इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं रहा है। जॉन मैथ्यू जो कि दो मैच खेला है, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में फ्लॉप रहा है, इनको चाहे तो आप ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि इनके खेलने के कम चांस है। अगर खेलेंगे ना तो ये आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। देखो इस मैच में क्रेडिट इशू बहुत ज्यादा आने वाला है, तो हो सकता है कि इस प्लेयर के साथ आपको जाना पड़े, तो आप यहाँ पे समझना कि दो ओवर ये गेंदबाजी करेंगे तो कहीं ना कहीं ये भी एक अच्छा चॉइस आपके लिए रहेगा। तो ये जो है BAV का रिकॉर्ड है जो करंट सीरीज में चल रहा है, इनका प्लेयर्स का फॉर्म। बाकी टीआर की बात करते हैं तो टीआर के टीम की तरफ से साउथ यहाँ पे साउन खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों ये एक अच्छा ऑप्शन है, हालांकि पहले मैच में देखोगे तो फ्लॉप रहे थे, दूसरे मैच में एक विकेट फिर फ्लॉप रहे थे, फिर यहाँ पे विकेट नहीं मिला है। अगर आप चाहे तो इनको इग्नोर भी कर सकते हैं इस मैच के अंदर। बाकी मेलिस की बात करेंगे, मेलिस गुड फ्लॉ के बारे में दोस्तों पहले मैच में फ्लॉप, फिर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहे, इनको मैं ड्रॉप करने वाला हूँ। डैनियल गेस जो कि पहले मैच में ही ओपन करते हुए पांच रन, फिर आठ रन, फिर तीन रन, फिर साठ रन स्कोर करा है। टीम के ओपन करेंगे, अच्छा प्लेयर है, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हो। मिचेल केली की बात करेंगे, पहले मैच में फ्लॉप, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, यहाँ पे कंटिन्यू काफी बढ़िया विकेट निकाले, टू ओवर बॉलर है तो इनको आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। मानव नायक जो कि पहले मैच में नौ रन बना के एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा, फिर बीस रन, फिर दो विकेट निकाला है। ये भी एक अच्छा ऑप्शन है जो कि लगभग आपको यहाँ पे दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। टीम के तीन नंबर पर आपको बल्लेबाजी भी करते हुए नजर आ जाएंगे। समीर नायक जो कि तेईस रन बना के एक विकेट पहले मैच में, फिर तेईस रन में कोई विकेट नहीं मिला, फिर बारह रन, फिर यहाँ पे बावन रन बना के दोस्तों इसे विकेट तो नहीं निकल पाए थे, लेकिन अच्छे बल्लेबाजी कराया पूरे टूर्नामेंट के अंदर, तो इनको भी अपनी टीम में आप रख सकते हैं। एडम की बात करेंगे, पहले मैच में दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर तीन विकेट। दोस्तों ये भी अच्छे गेंदबाज जो कि लगभग आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। अविनाश पाई जो कि पहले मैच में दस रन बना के एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, लगातार फ्लॉप, फिर लास्ट के कुछ मैच में काफी बढ़िया खेला है, एक सौ अड़तीस रन बना के एक विकेट निकाला, ये आपके लिए बेस्ट चॉइस है दोस्तों, इनके साथ आप जा सकते हैं। इनको ड्रॉप करो। जाहिरुद्दीन का रिकॉर्ड उतना कुछ खास, उनको आप ड्रॉ कर सकते हैं, ड्रॉप कर सकते हैं। जोनाथन वेस्ट जो कि दो मैचेस खेला है, दोनों मैच फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना कि टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलते हैं दोस्तों। मार्क माउस की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच में पचपन, फिर अट्ठाईस रन, फिर बारह रन बना के दो विकेट, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा जो कि यहाँ पे बल्लेबाजी देखोगे तो काफी बढ़िया करा है, हाफ सेंचुरी लगा है, तो इनको भी अपने टीम में आप रख सकते हो। इनको ड्रॉप करो। अमित का रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है। मैथ्यू की बात करेंगे तो पहले मैच में एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था। देखो दो ओवर तक गेंदबाजी किए हैं, ये भी दो मैच खेला है, भले एक विकेट इनको मिला है। तो ये जो डिटेल्स है फ्रेंड्स, दोनों ही टीमों का रिकॉर्ड है अभी तक कि यहाँ पे जो करंट सीरीज चल रहा है। देखो ज़्यादा पुराना रिकॉर्ड से आपको ज़्यादा कुछ हेल्प मिलेगा नहीं, इस वजह से मैं करंट सीरीज पे ज़्यादा ध्यान देता हूँ। बाकी हेल्प आपको काफ़ी कुछ मिल गया होगा, बैटिंग ऑर्डर का नॉलेज आपको आ गया होगा। बाकी दोस्तों मेरा टीम की बात करेंगे ना, तो मेरे टीम में यहाँ पे देखोगे तो अविनाश पाई रहेंगे जो कि टीम के कैप्टन है, अच्छा लीड करते हैं, पूरे टूर्नामेंट में काफी बढ़िया खेला है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था।
मार्क को अपने टीम में ट्राई करेंगे, मैथ्यू वेलन को ट्राई करने वाले हैं, ये भी आपके लिए सुपर चॉइस रहने वाला है दोस्तों। बाकी यहाँ पे देखोगे लाइन फरेल को ट्राई करेंगे, यहाँ पे लाइन लेटिन को ट्राई करेंगे जो कि टीम के कैप्टन है, बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। बाकी अगर आप देखेंगे नेस्टर को लेने वाले हैं, एंड्रो डियाज को ट्राई करेंगे जो वाइस कैप्टन है दोस्तों। समीर नायक की बात करते हैं, यह बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। स्मार्ट बोडा को ट्राई करने वाले हैं दोस्तों। बाकी अगर आप देखते हैं कृष्ण लवे को ट्राई करेंगे, एडम अफरन को भी अपनी टीम में ट्राई करने वाले हैं जो आपके लिए बहुत बढ़िया चॉइस रहने वाला है। देखो ये जो मेरा ना टीम है ये अभी तक देखोगे तो मेरे हिसाब से मैंने सबसे बेस्ट प्लेयर को अपने टीम में ट्राई करने का कोशिश किया है। क्रेडिट इशू भी नहीं आएगा अगर आप चाहें तो इस टीम को अभी सेव कर लो। लाइनअप के बाद जो होता है ना, मैं आपको फाइनल टीम आपको शेयर कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जल्दी से ज्वाइन कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स वाला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।